नमस्ते दोस्तों, CineMahaul में आपका स्वागत है। और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन घंटी बजा दें वहाँ पे, ताकि मेरे अपडेट्स आपको मिलते रहें। तो मैं पंगा का रिव्यू करूँगा अभी। पंगा फिल्म अश्विनी अय्यर तिवारी और कंगना रनौत के सहयोग से बनी हुई फिल्म है और दर्शक भी इसके ज़्यादातर हो सकता है कि महिलाएं हों, क्योंकि यह फिल्म कह लें जैसे डेमोक्रेसी के बारे में कहते हैं for the people, to the people और फ्रॉम the people, तो वैसे ही ये फिल्म महिलाओं द्वारा महिलाओं के लिए महिलाओं को लेकर बनी है, ऐसा कहा जा सकता है। लेकिन इसको सिर्फ महिलाओं तक सीमित कर देना कहीं ना कहीं फिल्म को बाधित करना और फिल्म की संभावनाओं को कम करना होगा। यह फिल्म ज़रूर वीमेन ओरिएंटेड है और महिलाएं ही इस फिल्म में सारे फैसले लेती हैं। खास करके अगर हम विदेशी मान्यता बेकडेल टेस्ट को माने, जहाँ पे बेकडेल टेस्ट के जो तीन लक्षण होते हैं वो तीनों लक्षण इस फिल्म के अंदर हैं। उस हिसाब से ये हिंदी की चंद महिला प्रधान फिल्मों में से है जहाँ सचमुच महिलाएं कहानी के मोड़ के लिए जिम्मेदार हैं। अश्विनी अय्यर तिवारी की फिल्में अगर आप देखें तो नील बटे सन्नाटा आगरा में थी, बरेली की बर्फ़ी भले ही लखनऊ में शूट की गई थी लेकिन कहानी बरेली की थी, और इस बार वह भोपाल पहुंची हैं। अश्विनी अय्यर तिवारी की यह खूबी दिख रही है लगातार उनकी फिल्मों में कि वो किसी कस्बाई शहर, हालांकि ये कस्बा कहना भी इनका थोड़ा सा अनुचित लगता है, लेकिन छोटे शहरों में पहुंचती हैं वो और वहाँ अपने किरदारों को रखती हैं। उनके किरदार माइग्रेटेड भी हो सकते हैं, लेकिन वे लोग वहाँ रहते हैं और वहाँ के शहर शहर को बहुत अच्छे तरीके से वो अपनी फिल्मों में ले आती हैं। इस बार भोपाल जिस तरीके से फिल्म के अंदर बहुत थोड़ा दिखा है, लेकिन दिखा है, वहाँ की झील दिखी है, झीलों का शहर दिखा है, राजा भोज की मूर्ति दिखी है। उसके अलावा जो एक कॉलोनी, रेलवे कॉलोनी की ज़िंदगी होती है भोपाल शहर में हो सकती है, वो दिखी है। बहुत ही संक्षिप्त उसका चित्रण है, लेकिन बहुत ही अच्छे तरीके से रखा है। कहीं ना कहीं इसमें नितेश तिवारी का भी सहयोग होगा। नितेश तिवारी खुद एक कस्बे से आते हैं, इन लोगों ने कस्बों की ज़िंदगी को जिया हुआ है, आत्मसात किया हुआ है, तो इन्हें सिर्फ आर्ट डायरेक्टर के भरोसे नहीं रहना पड़ता होगा। तो मुझे लगता है कि वो थीम के स्तर पर अश्विनी अय्यर तिवारी लगातार आगे बढ़ रही हैं और अपने थीम पर टिकी भी हुई हैं। अमूमन हम भारतीय समाज में देखते हैं, अपने घर परिवार में आप देख सकते हैं, आपकी बहनें हो सकती हैं, आपकी भाभियाँ हो सकती हैं, आपकी बेटियाँ हो सकती हैं, जो काफ़ी पढ़ी लिखी, समझदार, आईक्यू और व्यवहारिक स्तर पर आपसे कहीं उम्दा रही होंगी, लेकिन शादी के बाद कहीं ना कहीं उनके सपनों के पंख कतर दिए गए और उन्हें घर में बैठने को मजबूर होना पड़ा। अगर उन्हें दूसरा मौका मिले, अगर उन्हें दोबारा फिर से अपनी सपनों को पूरा करने का मौका मिले, तो वे किसी भी ऊंचाई तक जा सकती हैं। और यही इस फिल्म की सबसे बड़ी खूबी और खासियत है, जिसको अश्विनी अय्यर तिवारी और कंगना रनौत पर्दे पर ले आती हैं। और इसमें बहुत ही शानदार सहयोग रिचा चड्ढा का आता है। जिस तरीके से वो सपोर्टिंग कास्ट है, सचमुच में सपोर्टिंग कास्ट का मतलब क्या होता है वो इस फिल्म को देख के समझा जा सकता है। और अपने कह लें कि अभिनय के प्रेजेंस ऑफ माइंड से वो सीन को दमदार बना देती हैं। यह एक छोटा परिवार है और जिसमें प्रशांत हैं जो जस्सी गिल हैं, कंगना रनौत हैं जो जया निगम हैं, और उनका बेटा है आदि, जो कि बहुत ही एक विशेष बच्चा है शुरू के दिनों में, चूँकि उसकी हड्डियां कमज़ोर हैं। यहाँ पे आदि को जिस तरीके से पेश किया है अश्विनी अय्यर तिवारी ने, मुझे साफ दिखता है कि आदि और कोई नहीं अश्विनी अय्यर तिवारी ही हैं। वो लगातार जिस ढंग से कमेंट आता है, वो उत्प्रेरक की भूमिका निभाता है माता पिता के बीच में। आ, कुछ अपनी उम्र से ज़्यादा ऊंची बातें भी करता है वो, ज़्यादा समझदारी की भी बातें करता है वो, क्योंकि आठ साल का बच्चा अगर आपको संदेश दे कि क्या बत्तीस की उम्र में औरतों का कमबैक नहीं हो सकता, ये बात थोड़ी सी थोड़ी सी लगती है कि बड़बोलेपन का शिकार हो गई है या कुछ ज़्यादा उसके ऊपर वजन डाल दिया गया है। बावजूद इसके उस कलाकार ने, यज्ञ भसीन ने बहुत ही शानदार काम किया है और अपने किरदार को पर्दे पर ले आया है। और फिल्म अगर देखें, फिल्म का प्रेमाइस कबड्डी पर रखा गया है। आ, ये ज़िंदगी के किसी भी पहलू पर हो सकता था, एक सामान्य औरत की भी कहानी हो सकती थी। मान लीजिए उसने ज़िंदगी भर किसी और मजबूरी में, किसी और दबाव में कुछ और किया हो और फिर एक समय के बाद उसने तय किया हो कि नहीं, अब मुझे अपने सपनों को जीना है। हाँ, बहुत सारे मित्रों को मैं जानता हूँ, बहुत सारे परिचितों को मैं जानता हूँ जिन्होंने एक गैप के बाद अपने शौक़ को पूरा किया और काफ़ी उपलब्धियाँ भी हासिल की। इस फिल्म में कबड्डी जिस तरीके से पेश किया गया, और फिल्म में एक बहुत ही स्ट्रेटजिक सीन है, ख़ास करके जब जो चयन समिति आती है जहाँ पे खिलाड़ियों का चुनाव होना है, वो जिस तरीके से पक्ष लेते हैं जया निगम का और जिस तरीके से उसे पेश करते हैं कि उसको टीम में रखना क्यों लाजमी है, क्यों ज़रूरी है और उसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। चूँकि मीडिया की नज़र में जया निगम आ चुकी है और जया निगम का चुनाव होगा कि नहीं होगा यह बहुत ही महत्वपूर्ण हो गया है। और जया निगम दक्ष खिलाड़ी होने के बावजूद कैसे नहीं चुनी जा पाती है, स्ट्रेटजी की शिकार होती है। मुझे लगता है कि अगर वो चयन समिति का सदस्य नहीं होता तो यह फिल्म अपने उद्देश्य में नहीं पहुंच पाती। तो जया निगम का चुनाव कबड्डी पर या कबड्डी को रेखांकित करना फिल्म के अंदर एक बहुत ही अच्छी स्ट्रेटजी रही है। पंगा निखिल मेहरोत्रा, अश्विनी अय्यर तिवारी ने मिलकर लिखी है और यह एक काल्पनिक कहानी है, किसी खिलाड़ी की बायोपिक नहीं है ये, और न किसी वास्तविक खिलाड़ी के ऊपर है। वैसे देखें तो बहुत सारे खिलाड़ियों की ज़िंदगी इसमें मिल सकती है। निखिल मेहरोत्रा और अश्विनी अय्यर तिवारी के साथ इसमें एडिशनल डायलॉग स्क्रीन प्ले में नितेश तिवारी का नाम आता है और ये नाम, दोनों नाम दो बार आते हैं पर्दे पर, एक बार फिल्म शुरू होने के पहले और एक बार फिल्म ख़त्म होने के बाद। तो हम समझ सकते हैं कि फिल्म में लेखन को कितना महत्व दिया गया है और लेखन को कितना रेखांकित किया गया है। और फिल्म जिस तरीके से, जिस पृष्ठभूमि को, जिस शहर को लेके चलती है, उसके मिजाज, स्वभाव और बाकी चीज़ों को लाने में इस फिल्म की बहुत, लेखन की बहुत बड़ी भूमिका है। मुझे तो लगता है कि इस फिल्म के संवाद और पटकथा को भी अलग से रेखांकित किया जाना चाहिए। इस फिल्म के सहयोगी कलाकारों पर भी फोकस होना चाहिए, चूँकि कंगना रनौत तो मुख्य भूमिका में है, लेकिन जस्सी गिल ने जिस तरीके से उनको सहयोग दिया, उनके किरदार को स्पेस दिया, उनके किरदार को उठाया है, ये सारी चीज़ें प्रशांत करता है। प्रशांत के अलावा आदि भी यही काम करता है। और इन सबसे ज़्यादा रिचा चड्ढा जिस तरीके से उत्प्रेरक की भूमिका निभाती हैं वो बहुत महत्वपूर्ण है। कुछ लोगों को लग सकता है कि नीना गुप्ता अभी जिस स्थिति में है और जिस दर्जे में है उस हिसाब से उनकी भूमिका कम है, लेकिन माँ की भूमिका इतनी ही थी इस फिल्म के अंदर, और इससे ज़्यादा अगर होता तो फिल्म को ग्रहण लगाती। तो मुझे लगता है नीना गुप्ता अपनी मौजूदगी का एहसास कराते हुए उस किरदार को बहुत ही जीवंत तरीके से निभाती हैं। बाकी छोटे-छोटे किरदारों में, चाहे वो कोच हों, चाहे वो बंगाली कोच जो आया है ईस्टर्न रेलवे के लिए चुनाव करने के लिए, उसके मुश्किल से दो चार डायलॉग हैं। इस फिल्म में एक सहयोगी किरदार है निशा, जो कि रूममेट बनती है इसकी कंगना रनौत की। आ, उसकी मैं चर्चा करूंगा क्योंकि वो शायद पहली फिल्म है उनकी, लेकिन उन्होंने जिस आत्मविश्वास के साथ पर्दे पर काम किया है और बराबर की भूमिका निभाई है, एक अनुभवी और ऐसे कंगना रनौत जैसे स्टार के साथ, वो बहुत ही काबिल तारीफ़ है और उनकी तारीफ़ की जानी चाहिए। अश्विनी अय्यर तिवारी की पंगा बेहद संतुष्ट करती है। कंगना रनौत का अभिनय भी संतुष्ट करता है। कंगना रनौत की राजनीति को दरकिनार कर दें, उनकी राजनीतिक समझदारी को भी दरकिनार कर दें, अभिनेत्री के तौर पर उनकी दक्षता का कोई जवाब नहीं है, यह हम मानते हैं और इस फिल्म ने फिर से साबित किया है। आ, फिल्म अपने उद्देश्य में पूरी हो, इसके लिए ज़रूरी है कि सारे दर्शक इसे देखें। और अमूमन मैं ऐसी सिफारिश नहीं करता हूँ, लेकिन इस फिल्म के लिए मैं सिफारिश करना चाहूँगा कि आप ज़रूर पंगा देखें, परिवार के साथ देखें, अपनी बहन बेटियों माओं के साथ देखें और इसे बार बार देखें। मैं इस फिल्म को चार स्टार देना चाहूँगा। शुक्रिया।